श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि सावन का बहुत ही पवित्र महीना चल रहा है और आ गया है 14 अगस्त, यानी कि सावन महीने की दसवीं तिथि का बहुत ही विशेष सा दिन। ये सावन की दसवीं तिथि विशेष इसलिए होती है क्योंकि ये है सावन का आखिरी budhwar का दिन। और अगर आज रात में आटे का चौमुखी गणेश दीपक आपने अपने घर पे जला दिया तो आपकी पूरी फैमिली हमेशा खुश रहेगी, कभी भी लाइफ में उन्हें पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही ईजी, बहुत ही आसान सा उपाय है और ये उपाय पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा, ठीक है ना। छोटा सा आसान सा उपाय है, कहीं भी बाहर नहीं जाना है आपको, अपने घर पे ही इस उपाय को करना होगा, ठीक है ना। उसके लिए घर पे ही आपको बनाना होगा इस तरीके से आटे का दिया, है ना। जैसे घर में आटा गूंथते हो तो थोड़ा सा आटा से उसमें से निकाल लो और ऐसे दीपक बना दो। मैंने क्या लिखा था कि आपको कौन सी बत्ती लगानी होगी, चौमुखी। तो आपको भी इसके अंदर क्या लगाना है, इस प्रकार से चौमुखी बत्ती लगाना। चौमुखी बत्ती के साथ में आपको इसके अंदर डालना होगा घी, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा जो घी हो वो गौ माता के दूध से बना हुआ होना चाहिए। अभी इस दीपक को नहीं जलाना, पहले आपको दीपक को तैयार करना। दीपक तो आपने तैयार कर लिया, इसके साथ में हमें दो चीजों की जरूरत पड़ेगी। अब किसका उपाय हम लोग कर रहे हैं, भगवान गणेश का। तो गणेश भगवान को दूर्वा बहुत प्रिय है, तो हमें लेनी होगी एक दूर्वा, इससे ज्यादा मत लेना। दूर्वा ले लिया, दूर्वा के साथ में भगवान गणेश को समी पत्र भी बहुत प्रिय है और आपको एक समी का पत्ता भी लेना। लेने के बाद में आपको भगवान गणेश की जो भी फोटो, मूर्ति, प्रतिमा आपके घर में है उनके पास में जाएंगे। जो आपने शमी का पत्ता लिया है, सबसे पहले उस शमी के पत्ते को जमीन पे कुछ इस प्रकार से रख देना। शमी के पत्र को रखने के बाद में इसी शमी के पत्ते के ऊपर जो आटे का चौमुखी दिया होगा उसको आपको रखना होगा। और उसके बाद में भगवान गणेश का एक नाम है मयूर ध्वज। कौन सा नाम है? मयूर ध्वज। उस नाम से आपको इस दीपक की चार की चारों बत्तियों को प्रज्वलित करना है, जलाना है। जलाने के बाद में मैंने आपको एक दूर्वा दिखाई है। जो आपकी प्रॉब्लम चल रही है, आपकी फैमिली की, आपकी जो भी समस्याएं चल रही हैं परिवार में, उस समस्या का ध्यान करते हुए अगर आज रात में इसी जलते हुए दीपक के अंदर आपने उस एक दूर्वा को डाल दिया, घी के अंदर, जला मत देना दूर्वा को, घी के अंदर डालना दूर्वा को, डाल देना और आपकी सारी संकट खत्म हो जाएंगे, ठीक है ना। थोड़ी देर के बाद देखोगे जब यह दीपक बुझ जाएगा, शमी के पत्र को उठा करके शमी पेड़ के नीचे डाल देना और इस दीपक को उठा करके अगले दिन किसी वट वृक्ष के नीचे या किसी पीपल पेड़ के नीचे चुपचाप रख करके चले आना। जो घर की प्रॉब्लम्स होंगी, जो समस्याएं होंगी, चल रही होंगी, वो सारी समस्या आपकी खत्म जरूर हो जाएगी, ठीक है ना। करके देखिएगा, इजी सा और आसान सा ये बहुत ही प्यारा सा उपाय था, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। और ये दूसरा उपाय भी आपको करना है दूर्वा के साथ में। कैसे करना है पहले बताऊंगा, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले बात करते हैं कि भैया इस उपाय को क्या हम अपने घर पे कर सकते हैं। तो आज का ये उपाय आपको अपने घर पे ही करना है, कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है। और यह उपाय होगी आपकी बरसों पुरानी कोई भी ऐसी इच्छा, मनोकामना को पूरी करने के लिए।
उसके लिए आपको लेनी होगी, फिर से लेनी हो कितनी, तीन दूर्वा लेनी है। ध्यान रखिएगा, अगर आपको गांठ पहचाननी आती हो दूर्वा में ना, तो आपको तीन गांठ वाली तीन दूर्वा लेनी है। फिर से बोल रहा हूं, कितनी लोगे, तीन गांठ वाली तीन दूर्वा लेना। लेने के बाद में अब आपको कहीं बाहर मत जाना, आपके घर में भगवान गणेश की जो भी फोटो मूर्ति प्रतिमा हो उन्हीं के पास में लेके जाएंगे और आपकी जो कामना हो, पहले तो उस कामना का ध्यान करते हुए भगवान गणेश के टूटे हुए दांत के पास में तीन गांठ वाली तीन दूर्वा को समर्पित करना। अब अगर आपको गांठ पहचानने में दिक्कत होती है तो कोई सा भी तीन दूर्वा ले लो, अपनी मनोकामना कह के समर्पित करना, ठीक है ना। समर्पित करने के बाद में अगर आपके घर में गेहूं के दाने हो, फिर से बोल रहा हूं, अनाज का दाना हो, अगर गेहूं नहीं है, कोई सा भी अनाज का दाना है, ठीक है ना, तो आपको अपनी कामना कहते हुए भगवान गणेश के पास में अनाज के दाने को समर्पित कर देना। जो आपकी प्रार्थना हो उस प्रार्थना को कह देना, ठीक है ना। थोड़ी देर के बाद लौट करके आना, जो अनाज का दाना आपने समर्पित किया था उस अनाज के दाने को उठा के अपने पास में रख लेना और जब भी आप अपने घर के बाहर कभी भी किसी भी काम के लिए जाओ, उस अनाज के दाने का एक से दो दाना लेकर चले जाना, उस काम में आपको सफलता सौ प्रतिशत जरूर मिलेगी, ठीक है ना। और जो दूर्वा आपने समर्पित किया है, अगले दिन जाकर के वही दूर्वा भोले शंकर के शिवलिंग के पास में भगवान गणेश के स्थान पे समर्पित करके चले आना। जिस कामना से आप इस उपाय को कर रहे हो ना, वो विशेष आपकी बहुत जल्दी पूरी हो जाएंगी, इधर उधर कहीं भटकने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। समझ में आई बात मेरी? तो यहाँ पे हम लोगों ने बात कर ली है अपने दो उपाय की। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ। और ये तीसरा उपाय ना, आज के टाइम पे लोग इस जो बताने जा रहा हूं ना, इसमें लोग बहुत पैसे खर्च हो रहे हैं, लोगों के कॉस्मेटिक में पैसे लग रहे हैं, लोगों के इलाज में पैसे लग रहे हैं कि भैया हमारे चेहरे के दाग धब्बे खत्म नहीं हो रहे हैं, हमारी बॉडी में यहाँ पे पेन होता है या फिर हमारी बॉडी में यहाँ पे दाग हैं, धब्बे हैं, हम लोग बहुत दवा करा चुके, बहुत क्रीम लगा चुके, नहीं ठीक हो पा रहा। आप इस उपाय को करेंगे, लेकिन उससे पहले जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से करिएगा चैनल को सब्सक्राइब, ठीक है ना। देखो अब इस तीसरे उपाय के फायदे तो मैंने आपको बता दिए। सबसे पहले बात करते हैं कि इस उपाय के लिए हमें लेना कौन कौन सी चीजों को है। तो स्क्रीन पे आप सभी को दिख रहा होगा एक शंख, है ना, आपको भी इसी तरीके से शंख लेनी है। देखो मैं आपको बताऊं, जैसे मान लो कोई चीज आपको नहीं मिलती है कि भैया हमें पूजा करना है, हमें ये नहीं मिल रहा, वो नहीं मिल रहा, तो एक नंबर मैं आपको दे रहा हूं, nine double zero five six four three three four five. ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, मेरा खुद का पर्सनल व्हाट्सएप नंबर है। इस पे फोन लगाओगे फोन नहीं लगेगा, आप इससे मुझसे सिर्फ मैसेज बातें कर सकते हो, जो चाहिए लिख करके भेजना, मैं आपके घर तक वो चीज पहुंचाऊंगा, ठीक है ना। अब क्या करना है आपको, इस तरीके से लेना होगा शंख। अब शंख कोई सा भी हो सकता है, शंख लेना। शंख के साथ में तुलसी माता का एक पत्ता भी ले लेना, ठीक है ना। आपके घर में होगा, मन हो तोड़ लो या फिर नीचे पड़ा हुआ हो तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। एक तुलसी माता का पत्ता लेंगे। अब आपको क्या करना है, इस शंख को एक लाल कपड़ा लीजिएगा, आपके घर में हो चाहे नया हो पुराना हो कैसा भी हो, एक लाल कपड़ा इस प्रकार से लेना। इसी लाल कपड़े के ऊपर जो आपने ये शंख लिया है इसको रख देंगे। अब इसी शंख के अंदर पहले तो थोड़ा सा जल डालेंगे, ठीक है ना, थोड़ा सा पानी डालना, और इसी पानी के अंदर थोड़ा सा गंगा जल डाल देंगे। जो मैंने आप लोगों को दिखाया है एक तुलसी माता का पत्ता, उस तुलसी माता के पत्ते को डाल देना। साथ ही साथ एक सिक्का भी आपको लेना है, चाहे एक रुपए का हो, दो रुपए का हो, पांच हो, दस हो, कितने भी का सिक्का है, उस सिक्के को डाल देना। पूरी रात बुधवार के दिन पूरी रात इस कलश को इस लाल कपड़े के ऊपर रखा रहने दो। अगले दिन पड़ेगा बृहस्पतिवार का दिन, पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? आपके घर का जो सदस्य इस प्रकार से बीमारी से ग्रसित है, जैसे इसके शरीर में कहीं पे दाग धब्बे हों, वो इंसान परेशान है कि दाग धब्बे नहीं मिट रहे, हम लोग बहुत परेशान हैं, तो उस शंख का जो जल होगा इस जल के अंदर डाल करके अगर आप स्नान कर लेते हैं, तीन हफ्ते लगातार अगर इस उपाय को कर लेते हैं, तो आपके की जो भी दाग धब्बे होंगे शरीर के ना, वो सारे खत्म हो जाएंगे। बाद में उस सिक्के को उठा करके आप किसी मंदिर में दे देना और जो तुलसी माता का दल है उसको उठा के तुलसी माता के पेड़ के नीचे रख देना। करके देख लीजिएगा इस उपाय को, जो भी बॉडी में आपके दाग धब्बे होंगे ना, वो कहाँ गायब हो जाएंगे आपको खुद भी पता नहीं चलने वाला, ठीक है ना। तीन उपाय की बात कर ली, सारे के सारे उपाय आपको अपने घर पे ही करने थे। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के सबसे आखिरी और बहुत ही छोटे से उपाय की, जो कि हमारा चौथा उपाय है, और ये आपको करना होगा चंदन के साथ में। देखो, अब सबसे पहले बात करते हैं इस उपाय के फायदे की। गुरुजी ने इस उपाय को ऐसे बताया था कि जब भी किसी भी चीज का आखिरी हो, जैसे ये आपको क्या पता चल रहा है कि ये सावन का आखिरी बुधवार है, तो भगवान गणेश को जाने नहीं देना अपने घर से, अपने घर में रोक करके रखना है। कैसे रोकोगे? इसके लिए आपको कुछ भी लेना है। कुछ भी का मतलब चाहे आप पीला चंदन ले सकते हो, आपके पास में लाल चंदन है लाल चंदन ले लो, आपके पास में सिंदूर है सिंदूर, रोली, कुमकुम, जो भी आपके पास में है उसको ले लो, है ना। उसको लेकर के गाढ़ा सा पेस्ट बना लो। पेस्ट बनाने के बाद में आपके घर में जहां पे भी भगवान गणेश की कोई सी भी फोटो हो, मूर्ति हो, प्रतिमा हो, ठीक है ना, उन्हीं के पास जाएंगे। इसके दो नियम होते हैं। जैसे मान लीजिए आपके यहां ऐसी जगह कहीं पे रखा हुआ है भगवान गणेश का कोई भी फोटो, मूर्ति, प्रतिमा, जहां पर पीछे दीवार अगर कम है तो आपको एक बिंदी लगानी होगी किसी भी चीज की रिद्धि के नाम की, और एक बिंदी लगा सकते हो किसके नाम की, सिद्धि के नाम की, है ना। एक बिंदी रिद्धि, एक बिंदी सिद्धि के नाम से। लेकिन अब यहां पे ये बात करते हैं कि मान लीजिए जगह बहुत है, तो आप अगर शुभ लाभ लिख देते हो अपर भगवान गणेश के पीछे साइड में, तो भगवान गणेश कभी भी आपके घर से जाएंगे नहीं, आपके घर में रुके रहेंगे। और जहां पे भगवान गणेश रहते हैं वहीं पे तो वास होता है किनका, माता लक्ष्मी का, मां सरस्वती का। तो आपके घर में ज्ञान भी बढ़ेगा और धन संपदा भी आपके घर में बढ़ेगी। तो आपको सभी लोगों को इस उपाय को जरूर करना चाहिए, ठीक है ना। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस उपाय को करवाने की भी कोशिश करिएगा, यानी कि वीडियो को शेयर भी करना, ठीक। तो मैंने कोशिश की आप सभी को अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा। कुछ पूछना है, नहीं समझ में आया, नीचे कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं, अचानक से चैनल पे आ गए हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए। और हाँ, जो मैंने नंबर आपको दिया है उस पर आपको कुछ भी मुझसे चाहिए हो, कुछ भी मंगाना हो, जो भी चीज़ें हो ना, मैं आपके घर तक उस चीज़ को डिलीवर करूंगा, ठीक है ना। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।